हेलो फ्रेंद्स वेलकम अगेन तो देखो इस वीडियो दे विच्चे पा करांगे बी ये स्मेस्टर फिफ्थ दी इंग्लिश लिटरेच्चर दी फोर्थ इडी अपनी प्रोज है on the seat of my mother's picture out of Norfolk written by William Copper तो देखो इस दा कुछ भी तो आनू theme, idea, summary कुछ भी आजावे तुसी सरफ यही answer हो देना है तो देखो शुरू कर दिया on the seat of my mother's picture out of Norfolk is an L.G. L.G. हुँदा है a sad song is an L.G. written by William Copper जेड़ी यह poem है, ओहो, एक, मतलब sad song गएगा जेड़ी की William Copper दुवारा लिखी गई है William Copper is the poet of feelings जेड़ा William Copper है, उसनो poet of feelings कहा जान दा है मतलब के उस देड़ी poems हों दियाने, उनना विच्चों feelings ने जेड़ी है, बंदा feel कर दा है emotional कर दियाने हो, इंसान in the present poem, जेड़ी यह अपनी poem है, present poem है he has expressed his memories about his dead mother इस poem दे विच्च उनना ने express कीती है, अपनी memories express कीती है ने about his dead mother अपनी जेड़ी मरी हुई मात है, उनना बारे आपनू दस्य है इस poem दे विच्च उनना ने his emotions are deep and his experience of the childhood with his mother उस देड़े experience ने, emotions ने जेड़े ओ बहुती deep ने, गहरे ने and his experience of the childhood with his mother ते अपना जेड़े experience है, चाइल्ड हुड दा अपनी माता दे नाल, उन अपनू दस्य है when he was only six जदों ओ सिर्फ छे साल दा सी her maternal tenderness and solicitude solicitude हुणद है, care करना, चिंता करनी एथ्यों कह रहे हैं के her maternal tenderness maternal हुणद है, about mother ओ अपनी माता बारे कह रहे है जड़े उस दी माता दा maternal tenderness है, tenderness हुणद है kindness, द्याल्लू पन कहनदा उस दी माता दा जड़ा द्याल्लू पन, अते उस दी चिंता करना भी उस दी माता जड़े उस दा चिंता कर दिया, उस दी एंड उस दे प्रती देया, यडि द्यापा अबना ओ दखाऊंदी है left a profound profound the deep, left a profound permanent impact on his mind, जड़िया ए चीज़ जाने कहने दा, के उस दी माता किस तरह उस दी care कर दी सी हना ते उस दे प्रती द्यापा अबना रख दी सी जड़िया ओ चीज़ जाने ओ उस दे मन दे उपर permanent impact हुंदा है प्रवाब, उस दे दिमाग दे उपर ए पर्मानेंट आजड़ा प्रवाब हो छड़ गिया his love for her mother sorry, हर दी जगा ते his कर लियो his love for his mother was stayed stayed हुंदा है emotional पावुक सी गा जेड़ा कहने उस दा प्यार सी गा अपनी माता दे प्रती ओह बहुत जादा पावुक सी गा when he received a portate जो दो उस ने तस्वीर है जड़ी हो प्राप्त कीती of his mother अपनी माता दी from his aunt Mrs. Bodham अपनी अंटी कोड़ों जिस दा नाम Bodham सी गा the present poem is by nature Elgic by nature Elgic जा sorrowful कह सकते हुं जेड़ी poem है present poem अपपड़ रहा है एह sorrowful है थोड़ी दुखदाई कहिमा तलब है क्योंकि अपनी माता दिया जैनिया याद्दाने ओ आप एस विच्चा पनू एक्स्प्रेस कीती है ने राइटर ने इट फर्स्ट पब्लिष्ट इन 1791 एह उनसतारां सो कन्नमे दे विच्च जड़ी यह poem हो publish कीती गई सी the poem is the poet's filial homage जड़ी यह poem है ओ की है the poet becomes too much emotional जड़ी पोईट है ओ बहुत ज़्यादा emotional हो जड़ी when he looks at the silence face of his mother जड़ो अपनी माता दे चुप चाप जड़ी silent face दी तरफ देखद है in the portrait ओस तस्वीर दे बिचे जड़ी तस्वीर उसनों मिली हों दी है उसनों आंट तो जड़ो मतलब तस्वीर दे बिचे देखद है अपनी माता दे चेरे बाल जड़ा की silent है उसनों बहुत जड़ा हो emotional हों दे His life has become meaningless and full of sadness उस दी जड़ी life है ओ बहुत ही जड़ा meaningless अते sadness दे नाड़ पर गई है Since she left him all alone in the vast world जड़ों दी ये कहन दा उसनों ऐस संसार दे बिच एकल्या चटके गई है The smile of her face appeals him to his innermost recesses innermost recesses हुन दा है अराम देना मतलब कि उसनों दे चेरे दी smile है उसनों अंदर तों अराम देन दी है जड़ों तस्वीर दे विच ओ देख रहा है अपनी माता दा चेरा The same smile used to solace him solace भी हुन देना तसली देना The same smile used to solace him in his childhood एही कहन दा smile सेम एही smile उसनों उसनों उसने बचपन दे विच आराम देन दी सी जड़ों दी माता उसनों smile देन दी सी She used to say ओ केंदी हुन दी सी हमेशा Grieve not my child Grieve not my child दा मतलब के दुखी मत होगो मेरे बेटे Chaze all the fears away एथ T.H.E. द लिखना है Chaze all the fears away सारे है केने दुखानों पिछे छट देगो मतलब के उसनों encourage कर दी सी होंसला दिन दी सी अपने बेटे नू The poet's mother was full of affection for him जड़ी poet दी mother सी ओ बहुत जादा प्यार कर दी सी affection full of affection होंदा है प्यार उस दे लई बहुत जादा प्यार सी अपने बेटे दे लई उस दी माता ले दिल दे विचे Her face renews and refreshes his filial grief जड़ा उस दा मतलब face दीगा ओ उस दे grief नू दुख नू मतलब refresh कर दा सी ओस ना उस दा दुख है जड़ा प्रवारस बंदी हो काट जान दा सी and he finds himself in the beautiful dream अते ओ आपने आपने एक सुन्दर सपने दे विचे पौंदा सी वी जे में होग एक सुन्दर सपना देख रहा होबे it is a short dream at the death of his mother पर एजड़ा सपना सी गा एहे जड़ों ओधी माता जड़ी जिन्दा सी गी ओस दे जिन्दा होनो ते एजड़ा उस दा सपना सी बहुत short सी गा ते उस दो बाद उस दी माता दी death होगी तोड़े समेले ही अपनी एड़े खुशियां ने हो अपनी माता दे नाल देख पाया the poet had shed too much tears because it was just a beginning of his life's journey then जेड़ा poet है उस ने बहुत ज़्यादा हंजून एड़े हो बहाँ एस ही गे क्योंकि एक सिर्फ शुरुआत सी गी उस दी life दी ज़्यादी जर्नी है उस वक्त उते उसों उदों ही उस दी माता दी ज़्यादी है death हो जान दी है the bell of the church during the burial burial b-u-r-i-a-l पिछे ल लाले हो बरियल बरियल होंदे दफन करना the bell of the church यड़ी church दी बहले सी गी during the burial उस दी ज़्यादी माता दफन कर रही सी गे most appeals उपील कर रही सी उसनो him most appeals him and he feels the final farewell मतलब उसनो ए अपील कर रही सी के उस दी माता जड़ी हो जा रही है ते ओ की है उफील कर रही है सी final farewell farewell हो दे बिदाई देनी ते मतलब आपन अपनी माता नो बिदाई दे रहा सी गा she might have given to the child poet शायद कहने दा ओहो उस दी माता एक child poet ए जड़ा उसनों जन्म दे चुकी सी क्योंकि बच्पन दे विच्चों ही एस दे विच्च जड़ा पोईट है चंगे the maids of the poet had many times promised him falsely जड़िया उस दी मेड जी नौकराणिया सी गिया ओहो पोईट नू बहुत बार चुट जड़ा प्रामिस है ओहो प्रामिस कीता हुना ने about the returning of his mother in one day or the another day के ओस दी यड़ी माता है हो बापस आवेगी कनेक दिना but he was never given the reality of the situation पर उसनों कदे भी असली situation दी रियाल्ट यो नहीं दसी गई के ओहो बापस कदे भी नहीं आवेगी the poet feels as if his mother visit to his chamber या room लालो room उसनों इस तरह फील हुनदा सी poet नू ओदो जदो बचपन दे विच उस दी माता मरी सी के उस दी माता जड़ी उस दे कमरे दे विच आउंदी है to look after the well-being of her son अपने बेटे नू look after हुन देख पाल करना के अपने बेटे दी देख पाल करन दे ली आउंदी है उसनों लगदा सी गा poet नू his safety उस दी safety दे ली and mental makeup ते उस दा mental makeup ते उस दी यड़ा mental ये सोच है जड़ी मतलब उस दी उसनों संबाल न दे ली के हो ज़ादा depression दे विच ना चला जावे he wants to reverse the time so that again he will be able to lead the life with his mother ओ मतलब ज़े टाइम है दोबारा reverse करना चाहूंदा है भी दोबारा मुड के ओ टाइम आजे तां कि ओ अपनी माता दे नाड जड़ी जिन्दगी हो दोबारा बदीत कर सके इन complete emotional mood ओ हो पूरे emotional mood दे विच्च ही सेज ओ कहन दा है पूरे emotional mood दे विच्च हो कह रहे है अगले जड़ी जड़ी लाइना ने तो की कहे would I wish them here ता मैं कहें दा ओसनू एथ मंगलमा विशनू के ओ मेरे लवे होन जड़ी उस दे दिनने सारे प्राने the poet compared his situation to a wandering ship आपनी जड़ी situation है ओसनू ओप्यार कर देक wandering ship मतलो जड़ा एक wandering हो दे कुम ना एक जड़ा ship पह जहाँ पानी दे विच्च कुम दा फिर दे विच्च दस नोट हैव एनी port और एनी harbor पोर्ट या harbor होन दे किनारा जिस दा कहें दे कोई भी किनारा नहीं होन दा he feels the lacking of his mother ओपनी माता दी lack होन दा है काट काट महसूस कर रहा है who might have shared his long suffering जड़ी की शायद ओस दी यड़ी लंबे है दुख ने ओहो share कर दी in the end he reminds ओ जाद दला हो दा है एंड दे विच्च his childhood days and thud reviews his joys which used to be his जड़े की ओस दे सी गे अते ओ जड़ा पना childhood जाद दला हो दा है ते बाकी ओ जड़े reviews कर दा जड़े दिन सी ओस दे ज़ए खुशी पर एदे न ओ सारे की ने उस दे सी गे ओस वक्त ओ मालक सी गवना देना दा खुशियां पर एदेना दा this is a great exploiter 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 हों दा है लुटन बाड़ा this is a great exploiter and it has stolen the powerful effect of his mother एक ना बहुत ही एक लुटक सुट करन बाड़ा है समेनू कह रहा हो and it has stolen त्यों हो लुटक चुक्किया है पावरफुल इफेक्ट ऑफ हिज मद्र यह ना पावरफुल इफेक्ट है प्रबाब है उस दी माता दा उसनों उसने किया है लुट लिया कि उस दी माता जड़ी होनों उस दे को नहीं हैगी और बहुत जादा दुखी है सुपर सो देखो एस ही गा अपनी फोर्थ पोएम सो आई होब के तो अनू समझाई होवेगी on the seat of my mother's picture out of Norfolk सो जेकर चंगी लगी है समझाई है ता वीडियो नों के शेर करो ठीक है ते लाइक करो और जेकर चैनल ते नवे हो ता चैनल नो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना पुल सो मिल दियां अगली वीडियो लेके उदों तक देओ इजाजत थैंक यू सो मच